नमस्कार, मैं हूं वरुण सिंह और आप देख रहे हैं Square Feat India. क्या एक मुसलमान को CIDCO के lottery में घर मिलते हैं? आप हैरान होंगे कि मैं इस तरीके का सवाल लेकर आपके सामने क्यों आया हूं। दरअसल ये सवाल मेरा नहीं है। मेरे एक वीडियो पर जो मैंने YouTube पे कुछ दिन पहले डाला था, उस पर कल किसी ने मुझसे ये सवाल पूछा कि भाई क्या एक मुसलमान को CIDCO के lottery में घर मिलते हैं? तो मैंने सोचा कि मैं तो वहीं जवाब दे दूं उन्हें, पर सबूत के साथ जवाब देने में थोड़ा अच्छा लगता है। जी हाँ, ये डर जो है उनका, ये डर के बारे में हम बात करेंगे आगे, पर मैं आपको बता दूं कि CIDCO Navi Mumbai के Taloja में 5730 घरों की lottery ला रही है। इन lottery के लिए CIDCO के कुछ शर्त हैं, और वो शर्त क्या है? वो शर्त, पहला शर्त तो ये है कि जब आप lottery में एप्लीकेशन कर रहे हैं तो आपकी उम्र उस वक्त 18 साल या उसके ऊपर होनी चाहिए। दूसरी शर्त यह है कि जो व्यक्ति इस lottery में एप्लीकेशन कर रहा है वो Maharashtra में कम से कम उसने 15 साल बिताए हो, यानी वो यहां का domicile हो। तीसरी कि आप जॉइंट एप्लीकेशन कर सकते हैं, पर जॉइंट एप्लीकेशन करते वक्त जो जॉइंट एप्लीकेंट होगा आपके साथ, यदि आप एक हस्बैंड हैं तो आपकी वाइफ होगी, और अगर वाइफ है तो हस्बैंड होगा, इसके अलावा और कोई नहीं। इसके अलावा CIDCO की जो lottery है वो दो कैटेगरीज में है, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन और सर्वसाधारण जनता। इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए कुछ 1500 तक घर हैं और इन घरों में एप्लीकेशन करने के लिए कुछ नियम है। नियम ये है कि जो व्यक्ति इस घर के lottery में एप्लीकेशन कर रहा है उसकी सालाना इनकम 3 लाख रुपए के ऊपर नहीं होनी चाहिए। जी हाँ, 3 लाख के नीचे होनी चाहिए। और अगर हस्बैंड और वाइफ दोनों कमाते हैं तो इन दोनों की सैलरी मिलाकर 3 लाख के ऊपर नहीं होनी चाहिए। व्यापार करते हैं तो इनकी आमदनी 3 लाख के ऊपर नहीं होनी चाहिए। तब आप ईडब्ल्यूएस में आते हैं। ईडब्ल्यूएस में आपको पीएमएवाई यानी प्रधानमंत्री आवास योजना की सब्सिडी स्कीम भी लागू होती है, जिसमें आपको 2.5 लाख रुपए की सब्सिडी मिलती है, जिससे 1.5 लाख रुपए सेंट्रल गवर्नमेंट देती है और 1 लाख रुपए स्टेट गवर्नमेंट की तरफ से आता है। इसके लिए शर्त यह है कि आपका Maharashtra ही नहीं बल्कि पूरे देश भर में कहीं पर कोई पक्का घर नहीं होना चाहिए। दूसरी कैटेगरी जो है वो सर्वसाधारण जनता की है। सर्वसाधारण जनता यानी जो लोगों की सालाना इनकम 3 लाख के ऊपर है और पति पत्नी है तो कमा रहे हैं दोनों भी, तो उनकी दोनों की सैलरी 3 लाख के ऊपर होनी चाहिए, तब आप सर्वसाधारण जनता में आते हैं। कम हुई तो आप ईडब्ल्यूएस में आ जाएंगे।
अब ये जो है ये प्रमुख शर्तें हैं। इसमें कहीं पर भी लॉटरी में एप्लीकेशन करने के लिए CIDCO आपका धर्म या जात नहीं पूछता। कुछ रिजर्वेशंस हैं, उन रिजर्वेशंस को छोड़ दें तो बाकी सारे लोग, कोई भी, चाहे ईडब्ल्यूएस कैटेगरी हो या सर्वसाधारण जनता हो, यहां पर Maharashtra के डोमिसाइल जो भी सिटीजन्स हैं, चाहे वो किसी भी धर्म से हो, किसी भी जात से हो, वो इसमें एप्लीकेशन कर सकते हैं। जी हाँ, आपका धर्म चाहे कुछ भी हो, आप हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो, जैन हो, पारसी हो या आप क्रिश्चियन हो, आप इस लॉटरी में अप्लाई कर सकते हैं। जिन्होंने मुझसे सवाल पूछा, उन्होंने सवाल पूछा कि क्या मुसलमानों को CIDCO के लॉटरी में घर मिलते हैं? ऑब्वियसली मिलते हैं। जो लॉटरी की प्रोसेस है वो ट्रांसपेरेंट है, वो ऑनलाइन है, उसके अंदर किसी भी तरीके का मानवीय कोई हस्तक्षेप नहीं होता। कोई भी व्यक्ति अब, चाहे वो CIDCO का व्यक्ति हो या सरकार में बैठा हो, वो इस लॉटरी के प्रोसेस में कहीं पर भी हस्तक्षेप नहीं करता और ना ही कर सकता है। यानी इसका अर्थ यह है कि वो अपने मर्जी से किसी को घर नहीं दे सकता। यहाँ पे उसे जो घर देना है वो वो कंप्यूटराइज्ड लॉटरी सिस्टम है, ऑनलाइन सिस्टम है, वहां से मिलता है। तो चाहे वो हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो, ईसाई हो, तो कोई भी व्यक्ति हो, यदि कंप्यूटर ने उनको चुन लिया तो वो लॉटरी में उनको घर मिल गया है। और मैं आपको उदाहरण दूं तो म्हाडा जो है, म्हाडा की जो लॉटरी हुई है उसके हजारों जो एप्लीकेंट्स आए हैं उनमें से कई ऐसे लोग हैं जो हिंदू हैं, मुसलमान हैं, सिख हैं, जिनको लॉटरी लगी है, पारसी हैं जिनको लॉटरी लगी है। मेरे बहुत सारे दोस्त हैं जो मुसलमान हैं, उनको लॉटरियां लगी हैं। तो ये सवाल कहां से आया मुझे नहीं समझ में आता, पर ये सवाल आया मुझे। मैं चाहता तो इस सवाल को इग्नोर कर देता, पर मैंने सोचा कि क्यों, अगर किसी के मन में कोई भ्रम है तो उसे दूर करना ये एक पत्रकार का काम है। सत्रह साल से पत्रकारिता कर रहा हूं, मैंने बहुत सारे ऐसे उदाहरण देखे हैं जहां पे कई बिल्डिंगों में, कई इमारतों में स्पेसिफिक कम्युनिटी, चाहे वो आ, किसी भी कम्युनिटी के हों या धर्म के, उनको कई बार घर नहीं मिलती, स्टोरीज भी की हैं। पर यह सवाल कि क्या CIDCO सरकार की यंत्रणा है, सरकार की है CIDCO, और सरकार की एक जो ऑर्गेनाइजेशन है वो किसी भी तरीके का भेदभाव नहीं करेगा, ये तो हमें निश्चित होकर चलना चाहिए। इस देश में कोई भी कानून ऐसा नहीं बनता कि जहां पर किसी के साथ भेदभाव किया जाए धर्म के नाम पर या जाति के नाम पर। ये देश बहुत अलग देश है, यहाँ पर हर किसी को खुले बाहों से एक्सेप्ट किया जाता है और करते आए हैं। तो ये लॉटरी का जो ये सवाल है, आपने जिन्होंने ये सवाल पूछा है, अगर आप ये आ, देख रहे हैं, आप देख रहे हैं इस वीडियो को, तो आप अपने मन से ये भ्रम निकाल दीजिए कि मुसलमानों को क्या घर मिलता है कि नहीं मिलता है। बहुत सारे उदाहरण हैं, मुसलमानों को घर CIDCO lottery में भी मिला है, म्हाडा के लॉटरी में भी मिला है, तो मिलता है, चाहे धर्म के नाम पर कंप्यूटर या कोई भी अधिकारी को किसी भी तरीके का बायसनेस नहीं लाता। और ये कंप्यूटराइज लॉटरी होती है, ऑनलाइन लॉटरी होती है, तो आप अप्लाई कीजिए। आप क्राइटेरिया पंद्रह साल वाला, अठारह पंद्रह साल से जो Maharashtra में रहकर domicile का है वो फुलफिल कीजिए। आप अठारह साल के हैं तो आप लॉटरी में अप्लाई कीजिए। किस इनकम कैटेगरी में आते हैं वो भी देख लीजिए। आपका Navi Mumbai में कहीं घर है या नहीं है वो भी देख लीजिए, क्योंकि ये अफोर्डेबल घर हैं, ये उन लोगों के लिए हैं जिनके पास घर नहीं है। तो Navi Mumbai में अगर आपके नाम पे कोई घर है तो आप इस लॉटरी में नहीं अप्लाई कर सकते। तो ये और CIDCO का आपको पहले आप कोई घर ले चुके हैं यहाँ पर, तो तब भी आप नहीं अप्लाई कर सकते हैं। तो ये दो तीन चीज़ों पर ध्यान रखिए, आप अप्लाई कीजिए किसी भी तरीके से, किसी भी धर्म के व्यक्ति को CIDCO या कोई भी सरकारी यंत्रणा नहीं रोकती है एप्लीकेशन करने से लिए, और ना ही उनका हक छीनती है अगर उन्हें लॉटरी लग रहा है तो। लॉटरी लगता है, अप्लाई कीजिए, नसीब का खेल है, लॉटरी है, लग गया तो लग गया। Square Feat India dot com ये एक real estate news website है और ये Square Feat India का YouTube चैनल है। हम हमारे वेबसाइट और चैनल के जरिए आप तक real estate जगत से जुड़ी हुई महत्वपूर्ण जानकारियां लेकर आते हैं। यदि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इसके अलावा आप इस वीडियो को लाइक और शेयर भी कर सकते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए आप हमारे website Square Feat India dot com पर विजिट भी कर सकते हैं। ये वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद और अपना ख्याल रखिएगा।